Next हमारे पास है 10.2.1 indicators. Indicators are the organic compounds. इससे पहले मैं आपको शुरू करने से पहले ये बात बता दूं कि INDICATORS का टॉपिक जो है ये MCQ पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें से कोई एक दो शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, तो आपने इसको अच्छे तरीके से स्टडी करना है। So let's start. Indicators are the organic compounds. Indicators organic compounds होते हैं, इनके डिफरेंट कलर्स होते हैं एसिडिक और बेसिक मीडियम में। लिटमस हमारे पास एक कॉमन इंडिकेटर होता है, इसका कलर रेड होता है एसिडिक सॉल्यूशन में और ब्लू कलर होता है अल्कलाइन सॉल्यूशन में। अब हमारे पास कोई भी इंडिकेटर हो उसका एक स्पेसिफिक कलर होता है एसिडिक मीडियम में और वो कलर चेंज हो जाता है पीएच चेंज होने से बेसिक मीडियम में। एग्जाम्पल उन्होंने दिया है फिनोफ्थलीन की। फिनोफ्थलीन कलर होता है, कलरलेस होता है स्ट्रॉन्गली एसिडिक सॉल्यूशन में और रेड होता है स्ट्रॉन्गली अल्कलाइन सॉल्यूशन में, मतलब बेसिक सॉल्यूशन में। इसका कलर चेंज कब होता है? पीएच 9 पर। आपने जहन में रखना है, एमसीक्यू में पूछ लेते हैं कि फिनोफ्थलीन का कलर किस पीएच पर चेंज होता है, तो पीएच 9 पे चेंज होता है। 9 से पीएच कम होगी तो कलरलेस होगा, 9 से ज़्यादा होगी तो वो रेड हो जाएगा। नेक्स्ट उन्होंने एक फिगर दी हुई है, मिथाइल ऑरेंज, लिटमस और फिनोफ्थलीन के कलर्स बताए हैं एसिडिक में और बेसिक में। आपने इसको एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेना है। नेक्स्ट एक टेबल दिया हुआ है उन्होंने, इस टेबल को भी आपने एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से याद कर लेना है, मेमोराइज कर लेना है। नेक्स्ट पे वो कह रहे हैं measuring pH of a solution. ये एमसीक्यू में वो पूछ लेते हैं, सॉरी शॉर्ट क्वेश्चन में एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पीएच ऑफ सॉल्यूशन मेजर करने के लिए हम कैसे मेजर कर सकते हैं। तो उसके लिए दो होते हैं तरीके, एक होता है यूनिवर्सल इंडिकेटर, नंबर 2 पे होता है पीएच मीटर। सो हम सबसे पहले यूनिवर्सल इंडिकेटर को देख लेते हैं। Some indicators are used as mixers. The mixture indicators give different colors at different pH value. कुछ INDICATORS ऐसे होते हैं जिसको हम मिक्सचर के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और वो डिफरेंट कलर्स देते हैं डिफरेंट पीएच वैल्यू के ऊपर। इसको हम पीएच की, अ, सोल्यूशन की पीएच मेजर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस, इस तरह के INDICATORS को हम क्या बोलते हैं? यूनिवर्सल INDICATORS या फिर सिंपली पीएच इंडिकेटर। इसको यूज़ करने का तरीका क्या होता है? हमारे पास एक ये सिंपल स्ट्रिप की फॉर्म में होता है। उस स्ट्रिप को, उस पीएच पेपर को हम डिप करते हैं अपने रिक्वायर्ड सॉल्यूशन के अंदर और उसके अकॉर्डिंग जो कलर चेंज होता है वो हम कलर चार्ट को, कलर चार्ट की मदद से देखकर ये बता देते हैं कि इसका कलर कौन सा है और पीएच कौन सी है। उन्होंने एक, अ, कलर्स का यूनिवर्सल इंडिकेटर का चार्ट भी दिया हुआ है, आप यहाँ से एक बार देख सकते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास है pH meter. pH of a solution can be measured with a pH meter. अब हम pH solution, pH of a solution pH meter, pH meter की मदद से भी मेजर कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, एक पीएच का इलेक्ट्रोड होता है, उसको कनेक्ट किया हुआ होता है एक मीटर के साथ। इलेक्ट्रोड को हम डिप करते हैं सोल्यूशन में और ये डिजिटली हमें पीएच शो करा देता है। ये मोर रिलायबल होता है, मोर एक्यूरेट होता है देन यूनिवर्सल इंडिकेटर। लेकिन हमारे पास पीएच मीटर जो होता है, पीएच यूनिवर्सल इंडिकेटर, वो कन्वीनियंट होता है। नेक्स्ट उन्होंने एक प्रॉब्लम दी है हमें, हमें 10.2, इसको हम एक बार देख लेते हैं। Solution of hydrochloric acid is 0.01 molar, what is its pH value. इसको आप, अ, मैं एक सबसे पहले एक शॉर्ट तरीका आपको बता देती हूँ कि अगर हमारे पास मोलर में पीएच गिवन है, मोलर सॉल्यूशन, मोलर सॉल्यूशन की मोलैरिटी पता है हमें और उसकी पीएच उन्होंने कैलकुलेट करने के लिए बोला है, जैसे ये 0.01 मोलर उन्होंने दी हुई है, तो पीएच कितनी होगी इसकी, इसका टेन रेज टू पावर जितना होगा उतनी ही उसकी पीएच होगी। अगर एमसीक्यू में आपको पूछ लें तो आप जल्दी में कैलकुलेट करने की बजाय इस शॉर्ट तरीके से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। 0.01 मोलर है, ten raise to power minus two, तो इसकी पीएच 2 हो जाएगी। कैलकुलेट हम आप कैलकुलेटर से भी कैलकुलेट करेंगे तो भी इसका आंसर 2 आएगा। इसको आपने स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही लिखना है जैसे उन्होंने आपको एग्जांपल दी है। सबसे पहले इक्वेशन लिखेंगे, देन हम लिखेंगे pH is equal to minus log H positive, pH is equal to minus log H positive की जगह लिख देंगे ten raise to power minus two और आंसर आ जाएगा 2। नेक्स्ट हमारे पास प्रॉब्लम है 10.3, find out the pH and pOH of 0.001 molar solution of KOH। अब हमने, अभी मैंने आपको एक शॉर्ट ट्रिक जो बताई थी, ten raise to power minus three है ये zero point double zero one, ten raise to power minus three के इक्वल है तो पी एच थ्री आ जाएगी। और P H plus P O H हमने पढ़ा है 14 होता है, 14 में से 3 माइनस कर देंगे तो 11 आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है 10.4, find the pH of a 0.01 molar sulphuric acid. Sulphuric acid, uh, H two S O four ये हमारे पास डाई बेसिक है, मतलब 2 प्रोटॉन है, तो हम इसमें हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, 2 cross ten is to power minus two. अब इसका नेगेटिव लॉग लेंगे तो हमारे पास क्या हम लिखेंगे, नेगेटिव लॉग 2 मल्टीप्लाई का निशान हटाकर लिखेंगे plus ten raise to power minus two को लिखते हैं हम log ten raise to power minus two. अब नेक्स्ट स्टेप पे हम क्या करेंगे, माइनस ब्रैकेट खोल देंगे, माइनस लॉग टू आएगा और माइनस प्लस माइनस, फिर log ten raise to power minus two. अब log ten raise to power minus two हमें पता है टू के इक्वल होता है, तो हम लिखेंगे नेक्स्ट स्टेप पे P H is equal to two minus log two. Log two calculator से कैलकुलेट करेंगे जीरो पॉइंट थ्री आता है, टू में से जीरो पॉइंट थ्री माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा वन पॉइंट सेवन। होप सो कि आप लोगों को समझ आ गई होगी। नेक्स्ट टेस्ट योरसेल्फ टेन पॉइंट थ्री है, इसको आप एक बार गो थ्रू कर लेंगे। जो भी चीज़ समझना है आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, I will respond you. Next science tech, society और टेक्नोलॉजी है, ये सिर्फ एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से है, आप इसको एक बार गो थ्रू कर लेंगे। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी चीज़ आपको समझ ना आई हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और कोई भी सजेशन अगर आप मुझे देना चाहें आप वो भी कमेंट सेक्शन में मुझे दे सकते हैं। इंशाल्लाह I will consider it. Thank you so much for watching.